हलो दोस्तों मिना नाम है मुहम्मद कैसर और आप देख रहा हैं स्टडी चनल बात करेंगे लेकपार भरती में हुई एक बड़ी धांदली की और उसके बाद बात करेंगे टीजेटी पीजेटी परिक्षात एठीकी वीडियो में लाक्ष तक बढ़ने से पहले एक जरूरी दोस्तों युपिट्री परसी मुख सेविका भरती परिक्षा 2022 की इस बेस्ट बुक के बारे में जो चक्सू प्रकाशन की तरफ से आती है और यह है संपूर गाइड बुक जिसमें मुख सेविका की पूरी पूरी सेलबस कवर की गई है मुख सेविका की भूमिका जिमिदा है और मैं आपको इसका पहला ध्याई भी दिखा देता हूं परिक्षा उपयोगी महत्वूर्ट प्रश्ण भी दिये होते हैं और उसका उत्तरमाला भी आपको मिल जाता है तो यदि आपको यह किताब लेनी हैं ऑन-लाइन तो डिसक्रिप्शन बॉक्स में लिंग दिया गया ह साथ साथ यह किताब हैं ऑफ-लाइन मार्केट में भी इजली अवेलेबल हो जाती हैं और चक्सु प्रकासन की अन्य पुस्तेक हैं भी अवेलेबल हैं जो आप अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं तो दोस्तों लिखपाल भर्दी में वह भरस्टचार को लेकर आज सुबह से अलग-अलग तरह की प्रतिक्रियाएं देखने को मिल रही हैं वरुन गादी जी ने आज ट्वीट किया है अपने ओफिस्चल ट्विटर हैंडल से कि लेकपाल भर्दी परिक्षा में सौलवर गैंग से जुड़े 15,000 अभ्यारती बैठे किसी परिक्षा में 15,000 औयोग अभ जाएगा और ये वाली निउस्पेपर की कटिंग इन्होंने शेर की इसमें साप साप कहा गया है कि लेकपाल भर्दी में 15,000 संदिक तब भर्दी हैं और ये कहा है स्टी अफ ने स्टी अपने रिपोर्ट बनाकर यूपिट रिपल सी को भेज दी है जब से ये परिक्षा हो का कहता है और इस पर सरकार क्या फैसला लेती है अक्टूबर लास तक रिजर्ट भी आने वाला था लिखपाल भर्दी का लेकिन अब जिस तरह से इस पर जाँ चोड़ ही ये रिजल्ट में डिलिय होने वाला है और यह दी भर्द नहीं हुई तो अक्टूबर लास यॉत न पर नहीं तो इसी तरीके से मनमानी करेगा चैन बोर्ड काफी समय बिद गया चैन बोर्ड में सदस्यों की नुक्ती अभी तक नहीं हो पाई और अभी भी कहा जा रहा कि अभी 15 दिन और लगने वाले हैं 15 अक्टूबर के आज पास चैन बोर्ड में सदस्यों मिलेंगे वो भी मिल पाएंगे या नहीं इसकी भी कोई गारेंटी नहीं है चैन बोर्ड काई भी कहना है कि जब तक सदस्यों नहीं आएंगे तब तक परिक्षा तारीकों का एलान नहीं होगा तो ये परिक्षा दिसंबर लाश्ट में जा रही है या फिर यदि इसी तरीके से डिले हुआ तो आपकी परिक्षा अब 2023 यानि अगले साल ही हो पाएगी जहां इसी साल इस भर्ती को पूरा करने का दावा किया गया था चैन बोर्ड के दुआरा इसकी परिक्षा ही इस साल होती हुई नजर नहीं आ रही है अगले साल तक परिक्षा ही जा रही है तो एक प्रतियों की छात्र हैं सितला प्रसाद ओजा जो एक बहुत ही प्रतिबाशाली छात्र भी हैं बहुत सारी परिक्षाओं को क्रैक कर चुके हैं उनका एक छोटा समय से आप ये देखिए सब तुरंट सब जयापना जाएगा जल्द से जल्द परिक्षा हो जाएं केवल 15000 लंकि मेरे साथ आजाएए मैं कोई छातर नेता नहीं हूँ मैं एक प्रतियोगी चाहत हूँ मेरा चयन रुपता है चाहे वह PGT की परिक्षा हो चाहे PGT की परिक्षा हो तो एक और दो नमबर से केवल रुपता है इस चीज को मान के चलिए और मैं कहना चाहता हूँ ना किसी को एक पैसा चंदा देना है ना कुछ करना है केवल आप की चाहतरों ने एलान किया कि यदि आप इकठा हो जाएं एक बार चैन बोर्ट पर चलना है अपनी मांग को मजबुती से रखें तो सदर से भी मिल जाएंगे परिशा तारीकों का एलान भी हो जाएगा और यह भी PSC पर यदि हम लोग पहुंचे तो LTE क्रेट का विग्यापन भी जारी हो जाएगा नहीं तो इसी तरीके से हर भरती डीली होती रहेगी चैन बोर्ट का तो आपको पता ही है पंच वरसी योजना बनकर इनकी भरतियां रह जाती है पिछली बर्टी 2020 स्वाली 100 समय इस वज़े से पूरी हो सकी चुकि उसमें सुप्रिम कोर्ट का प्रेसर जा रहा है बागी कोई अपडेट और जनकार निकलेगी तो आपको सुचना दिया जाएगा आपको हमारे साथ बने रहे है वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि आपको इसी प्रकार की सब भी लेटेस्ट और आथेंटिक इन्फरमेशन मिलत रहे थैंक्स और वाचिंग